नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, Hindi Sahitya Warta परिवार ने एक पहल की है कि आप सब लोगों के लिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जो कथन हैं, उनका जो हिंदी साहित्य का इतिहास है, देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण इतिहास ग्रंथ है और हिंदी साहित्य के विद्यार्थियों के लिए ये एक हमेशा सरदर्द का ये सबब बनता रहा है। लेकिन इस सीरीज़ में हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जितने भी उनके महत्वपूर्ण कथन रहे हैं, चाहे वो काल विभाजन के संदर्भ में रहे हों या फिर आदिकाल के बारे में हो, रीतिकाल के किसी महत्वपूर्ण रचनाकार के बारे में हो, इन सब चीज़ों को हमने एक जगह इकट्ठे करने का प्रयास किया है और इसमें कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी हमने संकलित किया है जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास से आप सब लोगों के लिए पूछे जा सकते हैं। तो ये जो हमारी शुक्ल वाणी की सीरीज़ है ये लगातार चलती रहेगी जब तक हमारा हिंदी साहित्य का इतिहास जो है वो समाप्त नहीं हो जाता। आप सब लोग जानते हैं हिंदी साहित्य का जो इतिहास ग्रंथ आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है उसको इन्होंने लगभग चार भागों में विभक्त किया है, जिसमें इन्होंने एक हज़ार कवियों को रखा है एंड साथ ही साथ इसमें इन्होंने जो इतिहास रखा है देखिए वो इन्होंने लगभग लगभग नौ सौ वर्षों का इतिहास इन्होंने अपने इस साहित्य इतिहास ग्रंथ में लिखा है। हालाँकि आज के समय में हम इस इतिहास ग्रंथ को ये मानते हैं कि ये जो इतिहास ग्रंथ इन्होंने रखा ये बहुत ही ज़्यादा है या बहुत ही कलिष्ठ है, लेकिन अगर हम देखें जो आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल हुए हैं, इन्होंने स्वयं इस पुस्तक के प्रारंभ में ये बात कही है कि साहित्य का इतिहास लिखने के लिए जितनी अधिक सामग्री की इन्हें ये ज़रूरी समझते थे उतनी तो उस अवधि के भीतर इकट्ठी नहीं कर सके, पर जहां तक हो सका इन्होंने आवश्यक जो उपादान रखकर इस कार्य को पूरा कर किया गया था। इस तरीके से इन्होंने ये बात जो है वो पहले ही कही है। हालांकि आज के समय में अगर हम देखते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भले ही हमेशा जो एक बड़ा साहित्यकार होता है देखिए वो अक्सर इस तरीके से कहता ही है कि जो इन्होंने प्रयास किए क्या वो आ, मतलब आ, सही नहीं थे। हालांकि उनकी नज़र में सही नहीं रहेंगे, लेकिन आज के समय में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ आप सब लोग देखते हैं कि बहुत ही महत्वपूर्ण इतिहास ग्रंथ जो है वो माना जाता है। और इनकी जितनी भी मान्यताएं हैं, भले ही आज बहुत सारी मान्यताएं जो वो पुरानी हो चली हों, लेकिन फिर भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल का अपना एक रुतबा हिंदी साहित्य में है और उसी के आधार पर आज भी हम देखते हैं कि बहुत सारी परीक्षाओं में shukal ke kathanों को जो है वो अक्सर पूछा जाता है। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने इस शुक्ल वाणी को स्टार्ट करने की कोशिश की है।
आज हम इसमें सिंपली जो अपना काल विभाग इन्होंने किया था उसके आधार पर इसको यहाँ पर देखेंगे और इसके बाद सिलसिलेवार करके ये सीरीज़ जो है वो यूँ ही चलती रहेगी। और आप लोगों से मैंने पहले भी रिक्वेस्ट की थी कि आप जो है इसकी टाइमिंग मुझे बता दें, क्योंकि हम इसमें लाइव सेशन करना चाह रहे हैं कि लाइव आपको शुक्ल वाणी को जो है सुनाया जाए और आप इसके चाहे स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं और बहुत ही आ, कम प्राइस में आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। और प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के लिए हम इसके लिए एक अपना लाइव सेशन रखेंगे। जो दूसरी चीज़ है हमारा जो टीचमिंट एप्लीकेशन, उस पर हमारी लाइव क्लासेस में हम इसको प्रॉपर व्याख्यायित करने का भी प्रयास करेंगे। तो आइए सुनते हैं शुक्ल वाणी का पहला भाग और इसमें आज हम काल विभाग के बारे में जान रहे हैं। सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल यहां पर कहते हैं, जबकि प्रत्येक देश का साहित्य वहां की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, तब यह निश्चित है कि जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन होता चला जाता है। आदि से अंत तक इन्हीं चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ उनका सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। तो पहला इनका ये कथन है। जैसे ही हम hindi sahitya के इतिहास ग्रंथ को खोलते हैं और सबसे पहले हमें काल विभाग में पहली चीज यही मिलती है और ये वाला जो कथन है कई बार एग्जाम में पूछा गया है और आपने पुराने पेपर अगर देखे होंगे तो ये कथन आपको जरूर मिलता ही मिलता है। तो यहां पर हमें पता चलता है कि इन्होंने जो विधेयवादी पद्धति है, जिस पद्धति के अनुसार इन्होंने इस ग्रंथ को लिखा है, उसका ही जो उसी के आधार पर इन्होंने ये पंक्ति भी यहाँ पर कही है कि जिसमें जाति, वातावरण और क्षण की चीज जो तीन चीजें महत्वपूर्ण रहती हैं, उन चीजों को इन्होंने इसमें समाहित किया है। तो प्रत्येक देश का साहित्य क्या है? जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब। इसके अलावा दूसरा कथन है, hindi sahitya का विवेचन करने में यह बात ध्यान में रखनी होगी कि किसी विशेष समय में लोगों में रुचि विशेष का संचार और पोषण किधर से और किस प्रकार हुआ है। बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है ये कि अगर हम hindi sahitya का विवेचन करते हैं तो हमें अगर किसी बात का विशेष ध्यान रखना है तो वो यही होगा कि किसी विशेष समय में लोगों और रुचियों में जो संचार और पोषण हुआ वो कैसे हुआ और किधर से हुआ, ये दोनों चीज़ें हमें देखनी पड़ेगी। और hindi sahitya न सिर्फ कोई hindi sahitya बल्कि कोई भी साहित्य जो रहेगा तभी लिखा जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर हम hindi sahitya के 900 वर्षों के इतिहास को चार कालों में विभक्त कर सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये काल विभाजन। हम सब लोग जानते हैं कि आज भी ये जो इनके द्वारा काल विभाजन है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और बहुत ही ज़्यादा प्रासंगिक और जो श्रेष्ठ माना गया है। सबसे पहले इन्होंने आदिकाल, जिसको वीरगाथा काल, संवत 1050 से लेकर के 1375 संवत तक माना था, जबकि पूर्व मध्यकाल, जिसको भक्ति काल नाम दिया गया है, संवत 1375 से 1700 विक्रमी संवत तक। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि भक्ति काल को भी इन्होंने ही भक्ति काल सबसे पहले कहा था और रीतिकाल को रीतिकाल नाम भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही दिया है, जिसका समय 1700 से 1900 विक्रमी संवत तक रहा। आधुनिक काल को गद्यकाल रहा और गद्यकाल समय 1900 से उन्नीस सौ चौरासी तक का है। यहाँ पर जितना भी नामकरण वगैरह किया गया है, ये जो नामकरण है ये इन्होंने प्रवृत्तियों के आधार पर किया है। इस वाले प्रश्न को भी मुख्य रूप से हमें ध्यान में रखना है, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने काल विभाजन के शुरुआत में ही पहले ही कह डाला है, देखना जो ये इसकी भूमिका में कहते हैं कि ये जो काल विभाजन है वो किस प्रकार से है। यहाँ पर लिखा है देखिए कि प्रत्येक काल का वर्णन इस प्रणाली पर किया जाएगा कि पहले तो उक्त काल की विशेष प्रवृत्ति सूचक उन रचनाओं का वर्णन होगा जो उस काल के अंतर्गत होंगी, पीछे संक्षेप में उनके अतिरिक्त और प्रकार की ध्यान देने योग्य रचनाओं का उल्लेख होगा। तो यहाँ पर आज हम एक तरीका समझ रहे हैं, देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के Hindi sahitya के इतिहास को पढ़ने का कि किस तरीके से आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने Hindi sahitya का इतिहास लिखा है। तो पहली तो चीज है कि इन्होंने पूरे के पूरे इतिहास को चार कालों में विभक्त किया। उसमें इन्होंने 900 वर्षों का इतिहास रखा, 1050 से लेकर के उन्नीस सौ चौरासी तक का जो समय रहा, लगभग 900 वर्षों का इतिहास, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने क्या किया, इन्होंने काल विभाजन जो किया है वो किस आधार पर किया, प्रवृत्तिगत आधार पर किया है। प्रणाली या पद्धति कौन सी अपनाई, विधेयवादी पद्धति के अंतर्गत इन्होंने इस जो साहित्य के इतिहास ग्रंथ को रचा है। पहली चीज ये क्या कह रहे हैं कि जब भी किसी अध्याय में किसी विशेष चीज में यहाँ पर जो भी उस काल के अंतर्गत चीजें होंगी उनको रखा गया है, और लास्ट में आप देखते हैं कि हर एक जो भी इनका टॉपिक रहता है, आदिकाल है तो उसका अंतिम भाग ये हमेशा फुटकल कवि या फुटकल रचनाओं वाला जो प्रकरण रखते हैं। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह भी है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने Hindi sahitya के इतिहास ग्रंथ को प्रकरणों में विभाजित किया है कि प्रत्येक अध्यायों को इन्होंने प्रकरण कहा है। आदिकाल में चार प्रकरण आते हैं, भक्तिकाल में छह प्रकरण हैं और रीतिकाल में इनके तीन प्रकरण हैं। तो इस तरीके से आप देखेंगे जो आखिरी आखिरी प्रकरण रहेगा वो हमेशा जो है वो फुटकल का है, जबकि जो प्रारंभिक है वो सामान्य परिचय का रहेगा। ये इनका एक लिखने का तरीका है। तो ये था आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा जो काल विभाग किया गया था। वहां से देखिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो बन सकते हैं वो यहाँ पर रखे गए हैं। हालांकि आगे ये संख्या ज्यादा होगी और आगे जो जो ये आपका ये शुक्ल वाणी है, प्रथम अध्याय से और पहले पार्ट से जो आपका आदिकाल है, वहाँ से हम इसको सही तरीके से शुरुआत में करेंगे। आज सिंपली इसके बारे में हम ये चाह रहे थे कि आप सब लोग जो है इसके लिए तैयार हो जाएँ और अपनी तैयारियों को अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं तो ये आपके लिए उपयोगी साबित हो सकती है। कौन-कौन सी आपकी महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं, वो आपको इस सीरीज से पता लग जाएँगी। तो यहाँ पर इस अध्याय से संबंधित, अध्याय तो मैं इसको नहीं कहूँगा, काल विभाग से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो यहाँ पर रखे गए हैं। देखिए, पहला प्रश्न है शुक्ल के अनुसार साहित्य क्या है। तो सिंपल सी बात है कि जन जनता की जो चित्तवृत्ति है उनका जो संचित प्रतिबिंब है वही हमारा क्या है, साहित्य है। दूसरा प्रश्न है शुक्ल ने हिंदी साहित्य के कितने वर्षों के इतिहास को चित्रित किया? 900 वर्षों के इतिहास को चित्रित किया। और ये वाला प्रश्न जो है आपको पेपर में, पुराने पेपर में पूछा गया है और पहला प्रश्न भी पूछा गया है, लेकिन उसके पूछे जाने का तरीका जो है वो कथन से रिलेटेड ही था। 900 वर्षों के इतिहास को शुक्ल ने कितने कालखंडों में विभक्त किया है, ये हम सब लोग जानते हैं, इन्होंने चार काल इसके किए हैं। शुक्ल ने काल विभाजन किस आधार पर किया, जो चार काल किए, तो ये इन्होंने प्रवृत्ति के आधार पर किए हैं। लास्ट और आखिरी प्रश्न इससे बन सकता है, आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा जो है वो किसने दी थी। हालाँकि ये नाम यहाँ पर अलग भी हो सकता है कि भक्ति काल को भक्ति काल नाम किसने दिया एंड और प्रवृत्ति सूचक जो नाम है वो किसने दिए, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। लेकिन हमने सीधा सा प्रश्न यहाँ पर रखा है कि आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दी थी। तो ये था आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा किया गया काल विभाग। अगली अगले जो दिन से या अगला जब हमारा ये वीडियो आएगा उसमें हम इसको सिलसिलेवार करके एक एक पार्ट डायरेक्ट लाएँगे, जिसमें हम किसी भी तरीके की आपको इस तरीके का कोई इंट्रोडक्शन वगैरह नहीं देंगे। सिंपली आपका जो शुक्लवाणी चलती रहेगी और आप उसको सुनते रहेंगे और उसको समझते रहेंगे। तो आपको अगर ये प्रयास अच्छा लगे लग रहा है या चाहते हैं आपको ये सीरीज़ जो है वो कंटिन्यूसली चलती रहनी चाहिए, तो प्लीज़ वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाकर आप लिख दें कि आपको ये सीरीज़ ज़रूर देखनी है और इस सीरीज़ से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ चीज़ें मिलेंगी। और हम कोशिश करेंगे कि इसमें जो प्रश्न हैं उनको भी आपको साथ में रखें, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जितने भी कथन हैं उन कथनों को आपके बीच में लाना है और किस तरीके से आपने इस पुस्तक को पढ़ना है वो हम धीरे-धीरे इसमें जानते रहेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। I hope कि आप सब लोगों ने एंजॉय किया होगा इस छोटे से सेशन को और आप तैयार होंगे मेंटली भी हमारे इस आने वाली अगली सीरीज के लिए। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ और अपने पहले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।